Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, एक और न्यू reading के साथ मैं आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो मैं reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए जानेंगे, अ, यहाँ पर हम पता लगाएंगे, Divine Guidance पता लगाएंगे आपके कोई, कोई आपका अगर कोई रोमांटिक, अ, कनेक्शन है किसी के साथ, बहुत ही Important Connection है अगर आपके लिए, तो उसके लिए क्या आपके लिए Divine Guidance आ रही है ये हम जानेंगे। इसमें कोई करियर वगैरह, हेल्थ वगैरह कुछ नहीं मैं पता लगाऊंगी, सिर्फ और सिर्फ आपके कनेक्शन के रिगार्डिंग क्या guidance है आपके लिए डिवाइन की तरफ से, ये हम यहाँ पर पता करें, अ, पता लगाएंगे, ठीक है। तो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह ही बता दूं कि ये जनरल प्रेडिक्शन है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind. और ये reading timeless है, ओके। अगर आपको अपने बारे में डिटेल में जानना है, personal reading book कराना है, तो उसका Option है यहाँ पर। आप मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो आपको Instagram ID का लिंक मिलेगा, वहाँ जाकर आप मेरे को DM कर सकते हैं अपने reading के लिए। प्राइजेस और डिटेल सब कुछ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, तो अच्छे से पढ़कर ही मेरे को DM करना। चलिए, Divine Guidance on an important romantic connection in your life, क्या guidance आ रही है आपके लिए, आपके कनेक्शन के लिए? Let's see. एक कार्ड हमारे पास आ गया है, उसको हम, ओ वाह, we have Wheel of Fortune. ठीक है, चलो ये कार्ड अपने आप गिरा, इसको लेंगे। And tower, Wheel of Fortune के साथ टावर। हम्म, चलो ये कार्ड आ रहा है, इसको लेंगे। Queen of Wands and we have two of Pentacles. दो कार्ड एक साथ हैं, ten of Wands and three of Cups, three of Pentacles and Queen of Pentacles. यहाँ पे ना दो बार टेन नंबर आया हमारे पास और दो बार तीन नंबर आया है। Eight of Swords, nine of Pentacles, Knight of Wands and ten of, sorry, seven of Pentacles. ठीक है, यहाँ से एट ऑफ कप्स है। ओके, तो क्या है आपके लिए guidance, ये मैं आपको बताती हूँ अभी। पहला ही card we have Wheel of Fortune in this prediction. देखो, सिर्फ मुझे अगर यहाँ कोई कार्ड अच्छे दिख रहे हैं तो वो है Queen of Pentacles, three of Pentacles and the Wheel of Fortune and nine of Pentacles as well. सिर्फ ये चार कार्ड मुझे यहाँ पर पॉजिटिव दिख रहे हैं। अदरवाइज यहाँ पे यस, आपकी, आपके कनेक्शन में इस टाइम आप टावर मोमेंट फेस कर रहे हो। ये टावर मोमेंट आपके कनेक्शन में आया हुआ है, तो इससे क्या-क्या आपको दिख रहा होगा आपके कनेक्शन में नो कॉन्टेक्ट Situation हो सकती है, या फिर आप लोग एक दूसरे से कुछ चीज़ें छुपा रहे होंगे, ठीक है, ठीक से नहीं बता रहे हैं, बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ गई है और चीज़ें ठीक से अलाइन नहीं हो पा रही है आपके कनेक्शन में, मिसअंडरस्टैंडिंग भी हो सकती है या ओवर थिंकिंग के शिकार आप हो गए होगे because of this tower card, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पर दिख रहा है। आपको ऐसा लग रहा है कि आप इस कनेक्शन में स्टक हो गए हैं, इरिटेट हो रहे हैं, आपको एक जैसे होता है ना पीस ऑफ माइंड बिल्कुल अचीव नहीं होता है, इस तरीके से आप सोच, आप सोच रहे हो और आप काफ़ी वेट कर रहे हो कि चीज़ें ठीक हो जाएं, लेकिन अब आप थोड़ा सा इरिटेट भी होना शुरू हो, मतलब ऐसा हो रहा है आपको कि आप इरिटेट भी हो रहे हो और कहीं ना कहीं आपको लगता है कि सब कुछ छोड़ छाड़ के अब बस अपने करियर पर फोकस किया जाए, because we have queen of pentacles card, three of pentacles and also we have nine of pentacles. तो आप अपने आप को फ्री करना चाहते हो और वैसे भी ना यहाँ पे guidance भी यही आ रही है कि अपने आप को फ्री करो। अगर आपके पास कोई सॉल्यूशन नहीं है, आपके पास कुछ समझ नहीं आ रहा, आइडिया नहीं है कि कैसे इस कनेक्शन को ठीक करें, तो उन सारी की सारी प्रॉब्लम और जो भी परेशानियां आप अभी फेस कर रहे हो, जिसकी वजह से आपका शेड्यूल बिगड़ रहा है, जिसकी वजह से आपका दिनचर्या जो भी है वो ख़राब हो रही है, तो प्लीज़ आप अपने आप को फ्री कर दें एंड कुछ ऐसा करने की कोशिश करें जिससे कि आपको अपनी लाइफ में रिकवरी आपकी होना शुरू हो जाए, हीलिंग आपकी होना शुरू हो जाए, ठीक है। Because three of pentacles card कुछ रिसर्च बता रहा है, कुछ ऐसे चीज़ें आपको अपने लिए सिलेक्ट करना होगा जिससे कि आपका पीस ऑफ माइंड बचा रहे। उसके लिए आप मेडिटेशन कर सकते हैं, ठीक है, आप पॉजिटिव एफर्मेशंस बोलें, कुछ भी करें, लेकिन आपको इस एनर्जी से तो बाहर आना ही पड़ेगा। अगर आप इस एनर्जी में हो तो आप सरेंडर भी कर सकते हो, तो भी आप खुद को फ्री कर लेंगे, क्योंकि ये जो Situation अभी आपके कनेक्शन में जो बनी है ना, ये एक टेम्परेरी Situation है। क्यों मैं ऐसा कह रही हूँ? क्योंकि हमारे पास the wheel of fortune card है। अगर टावर आया हुआ है तो कहीं ना कहीं गुड लक भी काम कर रहा है, कुछ ना कुछ आपके पास्ट एक्शन या फिर डिवाइन की ब्लेसिंग्स, जिस तरीके से आपने प्रेयर करी है वो प्रेयर आपकी काम कर रही है, ठीक है। तो ये एक टेम्प्रेरी Situation है। इसके लिए एक टेम्प्रेरी Situation के लिए बहुत ज़्यादा सोचना या ओवर थिंकिंग करना या परेशान हो जाना कोई सॉल्यूशन नहीं है। लगातार कॉन्टीन्यूसली आप सोचते जाओगे, ओवर थिंक करते जाओगे, नेगेटिविटी इनवाइट करते जाओगे और टेंशन अपनी बढ़ाते जाओगे। You have some challenges, you have some blockages in your connection, तो ये कैसे हील होंगे? ये आपके पॉजिटिव रहने से भी बहुत चीज़ें हील हो जाएंगी। देखो टाइम तो आपको थोड़ा सा लगेगा अभी भी ना, क्योंकि अगर आपको लगता है कि आप प्रॉपर हील्ड हो चुके हैं तो ये सच, सच नहीं है। Still you have some challenges, उतने मेजर नहीं होंगे लेकिन फिर भी हैं, वो चैलेंजेस अभी भी हैं। तो वो आप हो सकता है कि ये जो ये जो ओवर थिंकिंग आप करते हो ये एक चैलेंज हो सकता है आपके लिए, इसको कैसे ओवरकम करोगे। दैट इज़ वाई डिवाइन बार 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 कुछ ना कुछ टावर मोमेंट भेज रहे हैं आपके लाइफ में, ताकि आप इन चीज़ों को जो आप बार बार रिपीट करो इनको ओवरकम कर सको, ठीक है। इस, इस वजह से भी ये चीज़ें बार बार रिपीट हो रही है। लाइफ में थोड़ा सेलिब्रेशन लेकर आओ, थोड़ा इंजॉय करो, थोड़ा टाइम खुद के लिए निकालो। मी टाइम हो सकता है कि आप भूल गए हैं, अपना मी टाइम भी देखो, जो, जो एक्टिविटीज़ करना पसंद है उन्हें करना शुरू कर दो। हमेशा सिर्फ एक कनेक्शन के पीछे पड़े रहना ठीक नहीं है, ठीक है। लाइफ में दूसरी चीज़ें भी हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, उन्हें भी करना शुरू करो। अपनी लाइफ में थोड़ा फन लेकर आओ, थोड़ा अपनी लाइफ में चीज़ों को एक्सप्लोर करो, बाहर निकलो, ठीक है। बहुत सारी एक्टिविटीज़ हैं जो आप कर सकते हैं अपने दिन को अच्छा बनाने के लिए। देख लो आपको क्या एक्टिविटी पसंद है, योगा, डांस, पेंटिंग, जो भी आपको पसंद है करना, कुकिंग, सिंगिंग, ठीक है, तो उसको करना शुरू करो। थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालो। I know आप बिज़ी हो सकते हैं, लेकिन फिर भी आप थोड़ा सा भी टाइम अगर खुद को देंगे, म्यूज़िक सुन लेंगे या कुछ भी जो आपको पसंद है वो आप करना शुरू करो, तभी आप खुद को फ्री कर पाओगे। जब भी आपको स्ट्रेस होता है तो अपने फेवरेट सॉन्ग सुन लो, फेवरेट एक्टिविटीज़ कर लो, लेकिन कुछ तो करो ताकि आप बार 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 सिर्फ इस चीज़ के बारे में ना सोचें अपनी लाइफ में, बिकॉज कनेक्शन में थोड़ा, अ, डिफ़िकल्ट टाइम आप फेस कर रहे हो। और मैं ये भी बोल रही हूँ कि ये एक टेम्प्रेरी सिचुएशन है, चीज़ें आगे चलकर अच्छी हो रही हैं आपकी लाइफ में। ओके, चलो थोड़ा सा यहाँ से भी देखते हैं, यहाँ से क्या आएगा आपके लिए। चलो इनको देख लेते हैं, पहले इसे देखेंगे। हैप्पीनेस, हैप्पीनेस जल्दी आएगी आपके कनेक्शन में, लेकिन पहले खुद, खुद से कैसे हैप्पीनेस क्रिएट करनी है खुद के लिए, इस पर फोकस करना है आपको। Don't back down from opposition, show strength and fortitude. Yes, strength दिखाओ कि यस आप पावरफुल हो, आपके पास स्ट्रेंथ है और आप अपनी लाइफ को मैनेज कर सकते हो। ग्रेट पर्सनल सॉरो, रो रहे हो ना आप, टेंशन है, रो रहे हो, परेशान हो रहे हो, जबकि ये करने की ज़रूरत नहीं है। Find your own happiness first. A long journey either physical और mental will leave you wiser at the end. ये जो एक्सपीरियंस मिलेगा आपको या इस सिचुएशन में जो भी आप गो थ्रू कर रहे हो, ये आपको एक अच्छा एक्सपीरियंस दे रही है, एक वाइजर पर्सन बना रही है at the end of this situation. So at the end आप बहुत खुश हो जाओगे। Parting of the way in either romance और बिजनेस। हाँ, ये चीज़ चल रही है अभी, ठीक है। ब्रोकन रिंग का जो कार्ड है ये टावर मूवमेंट, अ, पर से मैच कर रहा है। तो ये चीज़ हो रही है, बट इसी के साथ ही ना आपको अपनी हैप्पीनेस ढूंढनी है और ये आपको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस देगी ये चीज़। Something important, such a good, such a new job और अ रेस। हो सकता है देखो गुड जॉब मिल सकती है, न्यू जॉब मिल सकता है, अप्रेजल हो सकता है। चीज़ों पे फोकस करो ना, क्लाइंबिंग टुवर्ड सक्सेस, अपनी सक्सेस की तरफ ध्यान दो, आगे बढ़ने की कोशिश करो। डीलिंग और relationship with a man with dark complexion और हेयर, हो सकता है अ, ऐसे किसी इंसान के साथ आप रिलेशनशिप में हो, इसके साथ आपके अभी चल रहे हैं बहुत ज़्यादा इश्यूज लाइफ में, लेकिन आपको क्या ही करना है अभी। देखो क्लियर यहाँ पे डिवाइन बता रहे हैं कि आपको अपने लाइफ में जो चीज़ें अभी इम्पॉर्टेंट है उन पर फोकस करना है, अपनी जॉब पर, अपने करियर पर, और जो चीज़ें आपके आउट ऑफ कंट्रोल जा रही है उनको आप सरेंडर करके आगे बढ़ो। जब उनका टाइम आएगा तो उन पर भी आप एक्शन ले पाओगे, लेकिन ये एक टेम्प्रेरी सिचुएशन है, तो ज़्यादा इस चीज़ को लेकर ओवर थिंकिंग नहीं करनी है, ठीक है। चलो दो कार्ड आए हैं आपके लिए। पेशेंस रखो, number one thing is patience and pay time. कुछ ना कुछ कार्मिक सिचुएशन में आप दोनों हो, दैट इज़ वाई ये टावर मोमेंट आया है कुछ सिखाने के लिए, लेकिन पेशेंस रखो, आपको रिवॉर्ड दिया जाएगा, आपके पेशेंस का रिवॉर्ड दिया जाएगा। और आप जितना अच्छा कर्म, जितना अच्छा एक्शन क्रिएट करोगे, थॉट्स क्रिएट करोगे, तो वही पॉजिटिव रिजल्ट आपको एट द एंड मिलेगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट गाइड, guidance है आपके कनेक्शन के लिए। आई होप कि ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई होगी, आपको पसंद आई होगी। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।